दोस्तों क्यालाश परवत के रहस्तों के बारे में आप सभी ने बहुत सारे वीडियोज देखे होंगे परंतु कि आप जानते हैं कि आखिर क्यालाश परवत की गुफाओं में रहकर हजारों सालों तक तपस्या करने वाले शाधू आखिर अपने पेट की भूग को कैसे इतने लंबे समय तक शांत रख पाते हैं आखिर क्यालाश परवत के किस हिस्से में ये रहस्त में साधू हजारों सालों से तपस्या में लीन है आखिर नासा के साइंटिस्टों ने क्यालाश परवत में लगाए गए सैटलाइट्स में ऐसा क्या देख लिया जिसे देख कर उनके भी मुख से हर हर महादेव के नारे निकले आखिर क्यों हजारों लाखों सालों से विभन्य परकार के धर्मों और पंथों के गुरुवों ने क्यालाश परवत में कई वर्सों तक साधनाय की लगभग 8848 मीटर उचे माउंट एवरिष्ट की चोटी कई लोग चड़ चुके हैं लेकिन इससे कम 6600 मीटर उचे माउंट क्यालाश के परवत को आस तक कोई फतह क्यों नहीं कर पाया क्या क्यालाश परवत पर भगवान शंकर सच में निवास करते हैं क्या है क्यालाश परवत के नीचे दबे रहस्में शेहर का राज क्यों इसकंद पुरान, मत्स पुरान और शिपुरान में क्यालाश परवत को लेकर अलग-लग से खंड दिया गया है क्या क्यालाश परवत पर अलोकिक शक्तियों का वास है क्यों सभी नदियों का उद्गम क्यालाश परवत से हुआ है क्या क्यालाश परवत पर एलियन्स रहते हैं? क्यूं आती है क्यालाश परवत से रहस्मी आवाज? क्या चीन क्यालाश परवत के रास को दुनिया से छुपाना चाहता है? क्यालाश परवत के नीची गुफाओं में आकिर कौन सा रास छुपा हुआ है? क्यालाश प्रवस्स से ऐसे कौन से संकेत मिल रहे हैं जो कल्यों के अंध के और इशारा कर रहे हैं ऐसे बहुत सारे सवाल है जिसका जवाब आज हम आपको इस वीडियो के माधिम से देने वाले हैं दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बाड कमेंट बॉक्स में हर हर महादेब जरूर लिखेगा तो चली इस वीडियो की शुरुवात कर लेते हैं एक समय की बात है भगवान शंकर परमानन्द की स्थिती में पागलों की तरह हिमाले पर निर्थे करने लगे ये सब देखकर सभी के मन में जिग्यासा जागू थी कि आकी रासा क्या हुआ कि शुरू पागलों की तरह अध्भूत निर्थे करने लगे और फिर बैढ़ गये वहां मौझूद सादू के दिल्चस्पी और ज़्यादा बढ़ी और इसे जाननी को उत्सुक होकर धीरे धीरे वे सबी भगवान शिप के पास पहुँचे लेकिन भगवान शिप ने उन पर ध्यान नहीं दिया क्योंकि वे तो परमानन्द में लीन थे उन्हीं ये पता ही नहीं चला कि उनके एर्दि़िद क्या हो रहा है सादू सिन्या सी इंतिजार करती रहे और फिर लोडगए लेकिन न सभी सादू में से साथ सादू ऐसे थे जो उनकी इस निर्थे का रहसे जाना चाहते थे लेकिन शिव ने उन्हें नजर अंदास कर दिया क्योंकि वे अपने समाधी में लीन थे बहुत समय बाद जब शिव ने आँखें खुली तो साधों ने शिव जी से उनकी इस निर्थ और आनंद का रहस से पूछा शिव ने उनकी और देखा और कहा यदि तुम इसी इंतिजार के स्थिती में लाखों साल भी गुजार दोगे तो भी इस रहस को नहीं जान पाऊगे क्योंकि जो मैंने जाना है वो चण भर में बताय नहीं जा सकता और नहीं उसे चण भर में पाया जा सकता है ये कोई जिग्यासा ये कौतोहल का विशेर नहीं है चले जाओ यहां से और अपना काम करो लेकिन ये साथ साथ हूँ पक्के हटी थे शिव की बातों को उन्होंने चुनोती के तरह लिया और वे भी शिव के पास ही आँखे बंद करके ध्यान लगा कर बैठ गये दिन, सब्ता, महिने, साल और फिर सदियां भी दिये लेकिन शिव थे कि उन्हें नजर अदास करते ही जा रहे थे 84 साल के लंबी साधना के बाद ग्रिश्म संक्रांती के शरत संक्रांती में बदलने पर पहली पुर्णिमा का दिन आया जब सोरिय उत्तरायन से दक्षिरायन में चले गए पुर्णिमा के इस दिन आदियोगी शिव ने इन साथ तपस्वी साधूँ को देखा उन्होंने पाया कि साधना करते करते ये साधूँ इतने पक चुके हैं कि वे अब ग्यान हासिल करने के लिए तयार है अब उन्हें और नजरन्दाज नहीं किया जा सकता था शिव ने उन साथों को अगले 28 दिनों तक बेहत नजदीक से देखा और अगली पुर्णिमा पर उनका गुरू बरने का निरने लिया इस तरह शिव ने स्वेम को आदी गुरू में रुपांतरित कर लिया इस प्रकार भगवान शंकर पहले गुरू बने और इसी स्थान को क्यालाश परवत के नाम से जाना जाने लगा दोस्तों यही कारण है कि भगवान शिर्क को ये कैलाश परवत अत्यंत प्रिय है कैलाश परवत पर शोद कर रहे नासा के साइनटिस्टों ने कैलाश परवत को धर्दी का केंद्र माना है कैलाश परवत की उचाई लगबक 6,600 मीटर है जो दुनिया के सबसे उचे परवत माउंट टेवरिष्ट से कम है माउंट टेवरिष्ट पर कई लोग चढ़ाई कर चुके हैं लेकिन उचाई में इसे कम होने के बावजूद कैलाश परवत के सिखर पर अब तक कोई नहीं चड़ पाया और यह आज भी आजय है इस परवत में सो से अधिक छोटे पिरामिड है जिनके जुरने से इस परवत का निर्मान हुआ है इस परवत के चारों और अलग-अलग जानवरों के आकरती है और इन आकरतियों से चार नदिया निकलती है जो इस परवत को चार भागों में बाड़ती है मानसुरूबर तथा राक्चाज जील क्यलाश प्रवत पर स्थित है क्यलाश प्रवत अनिको नदियू का उद्गम स्थल्बी है जिसमें ब्रह्मपुत्र, सिंदू, सतलुज और घागर परमुख है क्यलाश प्रवत को हिंदू, बौध, तता जैन धर्मों में इसे पवित्र स्थान माना गया है मानसुरूबर जिल्ब में कल्प व्रिक्ष मौजूद है जो आखों से दिखाए नहीं देता लेकिन वो यहाँ पर मौजूद है जो हर मनोकामनों को पूरी करती है इस व्रिक्ष के फल के सेवन से जीवन सफल बन जाता है पर इस व्रिक्ष तक एक पवित्र आत्मा वाला इंसान ही पहुँच सकता है मानसरूबर के विपरित दिशा में राक्षस जील है मानिता है कि इस जील का अंद्रमान राक्षजों की राजा रावन ने किया था तथा इस नदी के किनारे रावन ने भगवान शिव की कठूर तपस्या की थी राक्षज ताल जील दुनिया की सबसे उची खारे पानी की जील है इस परवत की यातरा के दौरान यमराज नमक चोटी आता है इस चोटी से क्यलाश परवत की परक्रिमा प्रादम होती है और लगभग 50 किलोमेटर लंबी यातरा तैय करने के बाद वापस यमराज के पास पहुंसते है यानि एक परक्रिमा पूर्ण होती है इस इस्थान का नाम यमराज इसलिए दिया गया क्योंकि इस जगह पर यमराज रहते थे और कई लोगे दावा भी करते हैं कि आज भी इस इस्थान पर यमराज विराजित है जैन धर्म के धर्मकरंद के अनुसार प्रथम तिर्धंकर रिशब देव तथा बौद धर्मकरंद के अनुसार भगवन बुद्ध का ये क्यालाश परवत निवास थान है माना जाता है कि इस परवत पर पवित्रात्मा ही जा सकती है तिबबत चीन के अधीन है इसलिए चीन ने इस परवत को फत्य करने के लिए अनी को प्रयास किये पर आस तक इस परवत पर कोई नहीं चरपाया परवता रोहियों का माना है कि इस परवत के चढ़ाई चढ़ने पर व्यक्ति दिशा का ज्यान भूल जाता है तथा भावनात्मक रूप से शीन हो जाता है कई आत्रियों का मानना है कि इस परवत पर अलोकिक शक्तियों का वास है जिसके कारण ये शक्तियां लोगों को इस परवत पर चढ़ने से रोकती है अलोकिक शक्तियों के कारण यहां पर कई बार आस्चरजन घटना को घटते भी दिखा जा सकता है तो कई बार साफ मौसम में एकदम तेज बरबारी होती है और कभी रास्ता तक गायब हो जाता है कैलाश परवत की उपड़ी चूटी काकार शिवलिंग के समान है इस परवत की परक्रिमा से सभी पाप धुल जाते है माना जाता है कि मानसरोवर में कल्प व्रिक्स इस्थित है इसलिए इस जील के बारा परक्रिमा लगाने पर मोक्ष की प्राप्ति होती है माना जाता है कि इस परवत के भीतरी भाग में डमरू तथा ओम की ध्वनी उत्पन होती है प्रविज्यानी क्याधार पर ये ध्वनिया बरफ के पिघलने से उत्पन होती है क्यालाश परवत पर समय बहुत तेजी के साथ घड़ता है परवतारोहियों का मानना है कि यहाँ पर बाल और नाखुन बहुत तेजी से बढ़ते है तथा सामानी समय में साथ दिन में नाखुनों की लंबाई वहां मात्र बारा घंटों में बढ़ जाती है यह सच्चाई है लेकिन आज तक विज्ञा ने इस रहस्यों को नहीं समझ पाए क्यालाश परवत की इन अधुष शक्तियों के कारण कोई यात्री इस परवत को विजय नहीं कर पाया इसलिए चीन सरकार ने 2001 में अपनी आंतिम प्रयास के बाद इस परवत की चढ़ाई पर प्रतिबंद कर दिया और आज इसकी चढ़ाई करना गयर कानूनी अपराध है क्यालाश परवत दुनिया के दुर्गम परवतों में से एक है हिमाले जैसे परवत पर भी कई बाड सफल चढ़ाई की जा चुकी है परणतु क्यालाश आज भी आजय है और शायद आजय ही रहेगा इस परवत पर भागवान शिव की शिव शक्ति मूर्ती भी है क्यालाश और भागवान शिव की स्थिति पर हिंदू धर्म में कई गरंत में काफी कुछ लिखा गया है हिंदू धर्म के लोग इस परवत को भागवान शिव का घर मानकर इसकी पूजा करते हैं इसलिए शिव जी को क्यालाश पती कहा जाता है दोस्तों आज भी ऐसे कई सादू सन्यासी हैं जो क्यलाश पर गुप्त रूप से साधनाई करते हैं इन सादू की उमर का अंदाजा लगा पाना बेहद मुश्किल है कई-कई सादू की उमर तो 500 से 600 साल और किनी की तो 1000 साल से भी उपर है लेकिन अब बात यहां पर यह आती है कि आखरी ये सादू अपनी पेट की भूख को कैसे शान्त रखते हैं क्योंकि चाहिए कुछ भी हो परन्तु हमारा ये शरीर तो प्रकरती से बना है और प्रकरती में हम जब तक हैं उनकी नियमों के नुसार तो चलना ही पड़ता है दोस्तो सौमी प्रणवानन ने अपनी किताब में इस राज का जिक्र किया है वे कहते हैं कि कैलाश में सादना करने वाले सादू के पास एक बहुती रहस में और तिलिस में पत्ती होती है इसे जादूई पत्ती भी कहा जा सकता है क्योंकि इसे चबाने के बाद भूप कई दिनों ये महिनों तक शान्त हो जाती है और शरीर में एक उड़जा और इस फूरती हमें सब बनी रहती है हालाकि इस पत्ते को योगी और सादुजन सारवजनिक तोर पर किसे के सामने नहीं दिखाते कहते हैं कि एक बार एक श्रद्धालू क्यालाश प्रवत में अपना रास्ता भटक गया और वो भटकते भटकते एक गुफा के पास पहुचा वो भूख और प्यास से बेहाल था उसने जैसे तैसे गुफा में प्रवेश किया और बेसुध होकर गिर परा जब उसके आँखें खुली तो उसने देखा कि उसके सामने एक अत्यन तेजस्वी सादू खरे थे उस सादू ने इस वैक्ति को एक पत्ता चबानी को दिया उस वैक्ति ने जैसे ही वो पत्ता चबाया उसके भूख प्यास मिठ गे और उसके शरील का तेज बढ़ गया और एक गजब की स्फूर्ती आ गए दोस्तो कहते हैं कि यहां पर ऐसे अनेकों जैरी बूटियों का खजाना है जिसका प्रियोग यहां रहने वाले सादू संग हमेसा से करते आया है लेकिन भी आम जन्मान से इन सभी चीज़ों को दूर ही रखते है दोस्तो ऐसा भी कहा जाता है कि कैलास की आसपास की गुफाओं में 25 से 30 हज़ार सादू गुप्त रूप से भागवान शिव की सादना में लिन रहते हैं और समय समय पर भागवान शिव उनका मार्ग दर्शन करते हुए उनको योग के क्रियाओं में मदद भी करते हैं इसलिए जगा धर्ती के सभी सादो संतों के लिए मोक्ष का द्वार है और विज्ञानिकों के लिए कौतो हुल का विशय है दोस्तो वीडियो कैसा लगा इसके बारे में हमें कमेंट बॉक्स के माधिम से जरूर लिखेगा मैं बहुत जल्दी मिलता हूँ आप सभी के साथ एक ने विडियो के माधिम से तब तर के लिए अपना खयाल रखीगा